अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब। आज मैं आप लोगों के साथ naan pakora recipe share करने वाली हूँ। तो चलें अपनी इस रेसिपी को स्टार्ट। naan pakora बनाने के लिए चीज़ें ले ली हैं। दस से बारह अदद बारीक चॉप की हुई हरी मिर्चें ले ली हैं। दो अदद आलू ले लिए थे, छिलका उतार के क्यूब्स में इन्हें छोटा छोटा कट कर लिए। एक अदद प्याज ले लिए, स्लाइसेस में इसे कट कर लिए। स्पाइसेस ले ली हैं। वन टीस्पून सफ़ेद ज़ीरा, टू टीस्पून साबुत सूखा धनिया ले लिए। साबुत सूखा धनिया डालने से टेस्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छा आता है। हाफ़ टी स्पून हल्दी ले ली है। Half teaspoon red chilli powder, one teaspoon नमक की ले ली है। टू टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च का पाउडर ले लिए। स्पाइसेस जो हैं वो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। एक कप बेसन की ले ली है। तीन अदद naan ले ली है। जब आप naan pakora बनाने लगें तो आपने फ्रेश naan का यूज़ करना है। फ्राई करने के लिए कुकिंग ऑयल ले लिया है। हाफ़ कप से कम पानी का ले लिया। बनाना अब स्टार्ट करते हैं। बाउल ले लिए, बारीक चॉप किए हुए इसमें आलू ऐड कर दिए। स्लाइसेस में कट किया हुआ इसमें प्याज ऐड कर देने। बारीक चॉप की हुई हरी मिर्चें इसमें ऐड कर देनी है। स्पाइसेस जो ली है वो इसमें ऐड कर देनी है। इसे मिक्स कर लेना है। मेरे यूट्यूब चैनल का नाम tasty bite kp है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, उसके साथ जो बेल का आइकन है उसे ज़रूर प्रेस करें ताकि आप लोगों को मेरी हर नई आने वाली वीडियो मिल जाए और आप लोगों से मेरी कोई भी वीडियोस मिस ना हो। मेरी वीडियोस को लाइक करें और अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ ज़रूर शेयर करें। एक कप बेसन की जो ली है वो इसमें ऐड कर दी है। इसे मिक्स कर लेना।
थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके इसका पेस्ट बना लेना है। ज़्यादा पतला इसका पेस्ट नहीं बनाना। इस तरह इसका पेस्ट बनाना है ताकि naan के ऊपर जो है वो आराम से लग जाए और उतरे ना। Naan के ऊपर जो है बेसन का पेस्ट लगा लेना है। अगर आप लोगों को कोई भी रेसिपी देखनी हो तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताया करें। इंशाअल्लाह मैं आप लोगों के साथ उस चीज़ की भी रेसिपी ज़रूर शेयर करूँगी। पूरे naan के ऊपर अच्छे तरीके से पेस्ट लगा लेना है। इसे जो है अब फ्राई करना है। कुकिंग ऑयल ले लिए। मीडियम आंच पे जो है ऑयल को गरम कर लेना है। ऑयल जो है गरम हो गया है। बेसन naan के ऊपर जो पेस्ट लगाया है वो वाली साइड इसे नीचे रखनी है। इसे फ्राई कर लेना है। बच्चे और बड़ों का मोस्ट फेवरेट होते हैं दोनों जो हैं इसे बहुत ही ज़्यादा शौक़ से खाते हैं। साइड जो है इसकी चेंज कर ली है। पाँच से छः मिनट जो है इसे फ्राई करना है। फ्राई हो गया है। ऑयल में से इसे निकाल लेना है। इसी तरह सेम प्रोसेस की तरह हम बाकियों को भी तैयार कर लेते हैं।
लाइट इसका जो है गोल्डन कलर करना है, ज़्यादा जो है इसका गोल्डन कलर नहीं करना। इसे भी एक्स्ट्रा ऑयल में से निकाल लेना है।
मज़ेदार से जो naan pakora है वो बनकर तैयार हो गए हैं। बहुत ही ज़्यादा मज़े के बनते हैं। जितने ही दिखने में मज़े के लग रहे हैं, इससे ज़्यादा ये खाने में टेस्टी लगते हैं। आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इंशाल्लाह आप लोगों को ये रेसिपी ज़रूर पसंद आने वाली है। बहुत ही ज़्यादा मज़े के बनते हैं। इंशाल्लाह जब आप लोग ये एक दफ़ा रेसिपी ट्राई करेंगे तो आप लोगों का बार बार इस रेसिपी को ट्राई करने का दिल करेगा। टोमेटो केचप के साथ इसे सर्व करें, बहुत ही ज़्यादा मज़े के लगते हैं। अब मिलूँगी आप लोगों से अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।